हजारीबाग पुलिस ने बड़ी सफलता पाते हुए नशीली कफ सिरप का बड़ा खेप जब्त किया है। पुलिस उपाधीक्षक कमल किशोर ने कोर्रा थाना में बताया कि लगभग 40 पेटे के कोरेक्स हजारीबाग और रांची के विभिन्न ठिकानों से जब्त किए गए हैं। इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि फोरलेन में नशीली दवाओं का व्यापार हो रहा है। इस पर काम करते हुए पुलिस ने एक युवक को रंगे हाथे गिरफ्तार किया और दबिश के बाद उसने बताया कि दारू प्रखंड में भारी मात्रा में नशीली कफ सिरप है। पुलिस ने उसके दुकान से तेरह पेटी कोरेक्स सब जब्त की। उसी की निशानदेही पर झारखंड के सबसे बड़ा सप्लायर रवि कुमार अग्रवाल को रांची के लालजी हिरजी रोड से गिरफ्तार किया गया। यहां से 25 पेटी कोरेक्स बरामद किया गया। पुलिस का मानना है कि रवि कुमार पूरे राज्य में नशीली दवाओं का कारोबार करता है। हजारीबाग का अभिषेक हजारीबाग शहर में और ग्रामीण क्षेत्रों में यह धंधा पिछले कई दिनों से कर रहा है। पुलिस का यह भी कहना है कि इस व्यापार में कई सफेद पोश भी संलिप्त हैं। पुलिस अब यह दवा किस फैक्ट्री से निकलती है, इस बात की तहकीकात में जुट गई है। इससे यह पता चल सकेगा कि यह दवा किन किन शहरों में भेजा जाता है। पुलिस का यह भी मानना है कि यह अपराध की जड़ है, क्योंकि वह युवा वर्ग नशीली दवा का सेवन कर अपराध की दुनिया।
अभी तक अभी तक कुल दो व्यक्ति पकड़े गए हैं। एक का नाम है अभिषेक कुमार, ये ग्राम झुमरा थाना दारू जिला हजारीबाग के रहने वाले हैं। दूसरे इसमें जो है पकड़े गए हैं रवि कुमार अग्रवाल, ये लालजी हिरजी रोड थाना कोतवाली जिला रांची के रहने वाले हैं। और इस अभियान में अभी तक लगभग साढ़े चार ये साढ़े चार हज़ार जो नशीला कफ सिरप है उसकी बरामदगी हुई है। और ये शेड्यूल एच वन का जो है कि ड्रग है और शेड्यूल एच वन को ड्रग जो है यह जो है भारत सरकार के द्वारा प्रतिबंधित है और इसके बेचने के लिए सर्टेन गाइडलाइंस जो है कि भारत सरकार के द्वारा जो है दी गई है। उन गाइडलाइंस का जो है कि बिना पालन किए हुए अवैध तरीके से पैसे की जो है कि लालच में ऊंचे दाम पर ये दोनों व्यक्ति जो है कि बेच रहे थे। और आप आपको जैसा मालूम है कि पूरे शहर में कम उम्र के लड़के इसके जो है कि आदी हो गए थे और इसे पीकर जो है कि वो लोग जो है कि अपराध के दुनिया में जो है चले जाते थे। इसलिए पुलिस ने जो है कि ये समझा और विशेषकर हमारे पुलिस अधीक्षक ने इसके लिए एक टीम बनाया था कि जो अपराध का जो जड़ है, जहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, जिसके कारण ये बच्चे जो है कि अपराध के रास्ते में जा रहे हैं, वहाँ तक पहुँचा जाए।